नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप लोग सब अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं अपना YouTube channel mscompetitionPoint9456। दोस्तों, आज जो हमारे पास एक विशेष टॉपिक है वो है संख्या पद्धति। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बहुत सारी कैलकुलेशन में बच्चों को दिक्कत होती है और आज जो है हम आपको कैलकुलेशन का एक शॉर्ट तरीका यानी कि ट्रिक माध्यम हमारा चल ही रहा है। हम जो करते हैं, हमारा जो तरीका है वो है केवल ट्रिक माध्यम, ठीक है, यानी कि हम चाहते हैं आपको जीरो से हीरो बनता हुआ। और आज जो हमारा टॉपिक है वो है संख्या पद्धति। इसमें हम देखते हैं कि हम किस तरीके से कैलकुलेशन को इजी करते हैं और विकल्प को देखकर हम किस तरह लगाते हैं। इनको हम जब बेसिक तरीके करते हैं तो हमें बहुत टाइम लगता है कि हमें इनको जोड़ने में। तो मैं अब आपको सामने ये दो क्वेश्चन आपको दिख रहे होंगे, पहले इनको देख लेते हैं किस तरीके से इसको सोल्व करते हैं। तो देखिए, जब हमें ये क्वेश्चन करना होता है इस तरीके से, तो हमें क्या करना होता है कि इधर इकाई अंक देखना होता, इकाई अंक, ठीक है, इधर से हम सोल्व करते हैं। तो चार की कितनी बार है, चार चौक सोलह, तो सोलह का कितना आया छः, हासिल कितना एक, तीन की कितनी बार, मतलब चार की कितनी बार, तीन बार, तो चार तिया बारह और हासिल एक कितना था आपका हो गया तेरह, ठीक, चार दूनी आठ और हासिल का एक नौ, ठीक है, और चार ही का ना चार, ठीक है। अब आपका आ जाएगा यहाँ से, तो आपका आंसर आया उनचास छत्तीस। आपका आंसर जो आया है वो कितना आया है आपका उनचास छत्तीस, आपका यहाँ से आंसर आ चुका है। अब आप ये देखिए कौन से विकल्प में ऐसा क्वेश्चन है, तो आपका विकल्प नंबर एक जो है आपका सही हो जाएगा। आपका विकल्प नंबर एक जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से सही हो गया। तो आप इसको चंद सेकंड में ही क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। जब इसी सीरीज में क्वेश्चन आए और समान अंक आए, घटते क्रम में या बढ़ते क्रम में आ जाए आपके अंक, तो हम क्या करेंगे कि इधर जो है आपके जो कम संख्या होती है, छोटी संख्या, इधर से हमको इकाई लेना होता है। क्या होना होता है, इकाई अंक इधर से लेना होता है। तो चार का ना चार, ऐसे लिख लेंगे, चार का ना चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, हासिल लगा एक, और चार चौक सोलह और एक सत्रह। अब ये देखिए कितने से पहले जो है पॉइंट लगाओ, तो एक दो तीन चार, यहाँ भी एक दो तीन चार पॉइंट लगा दीजिए। आपका आंसर आ चुका है एक पॉइंट, एक पॉइंट आपका एक पॉइंट सात दो आठ, आपका आंसर आ चुका है एक पॉइंट सात दो आठ चार। और ये देखिए कौन से विकल्प में ऐसा एक पॉइंट सात दो आठ चार, तो आपका आंसर जो है वह है आपका विकल्प नंबर दो में। तो इसी तरीके की ट्रिक से मिलने के लिए आप थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा। आज हम देखते हैं कि किस तरीके से हम ट्रिक में आगे बढ़ते हैं, संख्या पद्धति में किस किस तरीके से क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि आगे कौन कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं कि हम इनको और ट्रिक माध्यम से कर सकते हैं। तो अब ये हमारा जो है तीसरा प्रश्न रहेगा।
जो हमारा रहेगा, जो तीसरा प्रश्न रहेगा संख्या पद्धति में, जो ट्रिक माध्यम से हम उसको करने वाले हैं। पहले इसी तर्क पे देख लेते हैं। हम यहाँ क्वेश्चन लिखते हैं। चलिए तीन आधार मान लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा जो है कि तीन गुणा तीन गुणा तीन, फिर प्लस तीन गुणा तीन गुणा सॉरी तीन, यहाँ सॉरी तीन बार तीन। अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं यहाँ पर तीन और तीन और यहाँ तीन। अभी हमने बताया था इसका सोल्व कि जब संख्या के रूप में हो तो हमें किधर लेना है इकाई अंक, वो इस साइड से इकाई अंक लेना। तो तीन का कितनी बार है? चार बार। तो तीन चौक बारह, कितना लिखना है? तीन चौक बारह, हासिल लगा एक। फिर कितना? तीन तिया नौ और एक, तीन तिया नौ और एक आपका दस, और दस का कितना आ जाएगा? जीरो, हासिल लगा एक। अब तीन दूनी छः और एक सात, और तीन ही का नाम तीन, तो आपका आंसर कितना आ गया? सैंतीस सौ दो आपका यहाँ से आंसर आ चुका है। अगर हम इसको बेसिक तरीके से करेंगे तब भी हम इसे ऐसे ही कर सकते हैं, जोड़ते हैं तीन, फिर यहाँ पर तीन, यहाँ पर तीन और यहाँ पर तीन। अगर इसे जोड़ेंगे तो यही आ जाएगा आपका सैंतीस जीरो दो। तो ऐसे करने की जरूरत नहीं है, जैसे आपको जिस तरीके से क्वेश्चन आपको दिया हो पेपर में, आप इसी तरीके से पेपर में सॉल्व करके आ सकते हो। ठीक है, अगर यही क्वेश्चन हमारा पॉइंट में बनकर आ जाए, यही क्वेश्चन जो है वो हमारा पॉइंट में बनकर आ जाए, यही क्वेश्चन क्या है वो हमारा कैसा बनकर आ जाए पॉइंट में, यहाँ पॉइंट, यहाँ पॉइंट, यहाँ पॉइंट और यहाँ पॉइंट। तो अब इकाई अंक किधर से लेना है हमें? छोटे नंबर से, यानी कि इकाई अंक जो लेना है जहाँ पर एक संख्या हो, क्योंकि बड़ा अंक तो इधर होता है, बड़ा अंक इधर है, जहाँ भी बड़ा अंक होगा उधर से हम इसकी गुणा करेंगे। तो यहाँ पर बड़ा अंक इधर है कि पॉइंट तीन का मान पॉइंट तीन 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 से क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो तीन ही का नाम तीन, तीन तिया नौ और तीन चौक सॉरी तीन सॉरी तीन दूनी छः, यहाँ पर कितने सॉरी तीन दूनी छः, और यहाँ पर आपका तीन तिया नौ, क्योंकि एक दो तीन तीन है, और तीन चौक बारह। तो आपका आंसर कितना आ गया? बारह नौ सौ तिरसठ। मगर कितने से पहला पॉइंट है? चार से, तो एक दो तीन चार, तो यहाँ पर लगा देंगे पॉइंट। तो आपका आंसर कितना आ चुका है? एक पॉइंट दो नौ छः तीन। ठीक है, इस तरीके से हमने यहाँ क्वेश्चन कर लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कई बार क्वेश्चन परीक्षा में इस तरीके से भी आ जाता है। जो हमारा चौथा क्वेश्चन है वह था तीन सही एक बटा तीन प्लस तीन तैंतीस सही एक बटा तीन, फिर आ सकता है तैंतीस तैंतीस, कोई भी संख्या आ सकती है यहाँ पर एक बटा तीन, यहाँ आ सकती है तैंतीस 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 और यहाँ पर एक बटा तीन। ठीक, यहाँ पर प्लस में क्या आ सकता है आपका तैंतीस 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 छः बार, यानी कितनी बार, छः बार आपका तीन आ सकता है। तो यहाँ पर एक चीज़ जो होगी वो अधूरी होगी, कौन सी होगी? यहाँ पर एक चीज़ जो छिपी होगी वो कौन सी छिपी होगी? यहाँ देखिए क्या छिपी होगी, तीन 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 तीन, ये छिपी होगी और एक बटा तीन, ऐसा कोई सी चीज़ छिपी भी हो सकती है। ठीक है, अगर इस तरीके का क्वेश्चन है तो हम कैसे करेंगे? तो देखिए इस तरीके से जब क्वेश्चन होता है तो हमें कैसे करना होता है, इकाई अंक जो लेना होता है हमें सबसे लास्ट में लेना होता है, समझ गए नहीं? इकाई अंक जो हमें लेना होता है सबसे लास्ट यहाँ से, तो क्या करेंगे यहाँ से कितनी बार तीन है, छः बार, तो छः तिया अट्ठारह का आठ, हासिल लगा एक।
पाँच बार पाँच तिया पंद्रह और एक, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, हासिल लगा एक, तीन चौक बारह और एक तेरह, हासिल लगा एक, तीन तिया नौ और एक दस, हासिल लगा एक, तीन दूनी तीन, तीन दूनी छः और एक सात और तीन ही का ना तीन। इतना तो आ गया ये, मगर ये दो पार्ट में होता है। इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, दो पार्ट में। तो आप देखिए क्या करना है, एक दो कितनी बार तीन है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ऊपर कितना आ जाएगा छः बटे में कितना तीन, तो कितना कट करा दो, तो हमारा आंसर आया सैंतीस जीरो तीन सौ सत्तर। तो ये आपका हो जाएगा बहुत ही चंद समय क्वेश्चन सोल्व, बहुत चंद समय में आपको इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो इस तरीके से। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और आता है कई बार आपका, एक क्वेश्चन और आता है आपका जो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पे क्या है हमारा क्वेश्चन होता है, ये पांचवा क्वेश्चन हमारा जो है ये क्या है, ठीक है, देखते हैं इसमें क्या है। इसे हम लिख सकते हैं nine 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 one by seven plus nine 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 one by seven, फिर यहाँ plus nine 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 one by seven, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे nine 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 one by seven, ठीक है, फिर यहाँ पर लिखेंगे नाइन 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 और वन बाई सेवन, फिर यहाँ पर लिख देंगे प्लस नाइन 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 और वन बाई सेवन। इसका निकालना तो कितने बार यहाँ पर आपका नाइन है, तो कितना है एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसकी बस कितने गुणा करनी है छः से, तो नौ छंग चौवन, नौ छंग चौवन, ठीक है, हासिल लगे हाँ, तो इसका कितना आ जाएगा आपका उनसठ चौरानवे, यहाँ से गुणा आ जाएगी, कितने आएगा उनसठ चौरानवे। इसे भी दो पार्ट में करना है, इसमें प्लस करो, यानी कि ये कितनी बार एलसीएम कितना आ जाएगा सात, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अगर हम यहाँ पर करेंगे तो इस तरीके, सॉरी यहाँ पर क्या होता है एक, यहाँ होता है दो और यहाँ होता है तीन, ये बढ़ते क्रम में आता है, यहाँ होता है चार, यहाँ होता है आपका पाँच और यहाँ कितना आता है छः। तो ये बढ़ते क्रम में होता है तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः तक का कितना आ जाएगा वो आ जाएगा इक्कीस, और सात तक कितनी बार तीन बार, तो आपका आ जाएगा उनसठ, कितना आ जाएगा यहाँ से उनसठ सत्तानवे, यही आपका जो है यहाँ से आंसर बन जाएगा। तो हम इस तरीके से कैलकुलेशन को और भी सॉल्व कर सकते हैं और भी इजी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं फिर आगे क्या क्वेश्चन है जो और भी अच्छे, अच्छे तरीके से हम इन्हें सॉल्व कर सकते हैं, जो पेपर में आते हैं और हमारे जो है काफ़ी लंबा टाइम जो है लेकर चले जाते हैं क्वेश्चन। ठीक है, चलिए देखते हैं वो क्या है। अगले क्वेश्चन करते हैं कि वो कौन कौन से प्रश्न है। ठीक है, तो ये टाइप वन था हमारा, अब टाइप टू की तरफ चलेंगे, कौन कौन से क्वेश्चन हमारे परीक्षा में आ जाते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं एक बटा दो, यानी कि इतना लिख सकते हैं, ब्रैकेट में आपने देखा होगा क्वेश्चन अक्सर आता है, यहाँ से एक बटा दो प्लस एक बटा छः प्लस एक बटा छः के बाद में आपका बारह है, ठीक है, बारह प्लस एक बटा बीस और प्लस डॉट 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 यहाँ पर आ जाएगा प्लस, ठीक है, एक बटा एक सौ बत्तीस, एक बटा एक सौ बत्तीस आ जाएगा। हमसे इसका पूछा होता है ये, जब हम इस तरीके से क्वेश्चन करते हैं तो पहले हम इनके गुणनखंड कर लेते हैं, एक गुणा दो, इसे हम लिख सकते हैं दो गुणा तीन, इसे हम लिख सकते हैं तीन गुणा चार, क्या लिख सकते हैं? तीन गुणा चार, इसे लिख सकते हैं चार गुणा पाँच, इसे लिख सकते हैं हम ग्यारह गुणा बारह। हम इस तरीके से गुणा कर लेंगे। हमारा इसका जो तरीका होता है वो क्या होता है, छोटा वाला एक के बटे में, तो एक बटा एक माइनस इधर का सबसे बड़ा पद एक बटा बारह, इन सब के बटे में इन दोनों का अंतर, इन दोनों का अंतर, तो एक का अंतर है, तो यहाँ पर आ गया बारह, एक आ जाएगा बारह का बारह, बारह में से एक गया, कितना आ गया ग्यारह बटे बारह। नोट करने वाली बात क्या है, नोट करने वाली बात क्या है कि जब भिन्न एक बटा दो से शुरू हो तब अंतिम, अंतिम गुणनफल भिन्न का रूप होती है, भिन्न का रूप होती है। तो देखिए इसमें आप ऐसे भी देख सकते थे एक बटा दो से स्टार्ट है और अंतिम गुणनफल कितना है ग्यारह बटे बारह, तो हम डायरेक्ट यहाँ आंसर लगा सकते थे ग्यारह बटे बारह, इस तरीके से भी इसका आंसर आ जाएगा। तो कितनी बढ़िया ट्रिक है, बहुत बढ़िया ट्रिक है। यहाँ से आप देख लेते हैं दूसरा प्रश्न क्या है, आपको समझ में आ गया होगा। एक बटा दो को लिख सकते हैं एक गुणा दो, और एक बटा छः को लिख सकते हैं दो गुणा तीन, एक बटा बारह को लिख सकते हैं तीन बटा चार, एक बटा बीस को लिख सकते हैं चार बटे पाँच, ऐसे ही एक बटा बत्तीस को लिख सकते हैं ग्यारह बटे बारह। यहाँ से छो, एक छोटा वाला लिखना है, यहाँ से छोटा पद एक के बटे में, यहाँ पर बड़ा पद एक के बटे में, ठीक है, और यहाँ इन दोनों का अंतर, और जो आगा हमारा वो आ जाएगा आंसर। परंतु जब भिन्न एक बटा दो से शुरू होती है तब अंतिम गुणनफल जो होता है वो भिन्न के रूप में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, ठीक है, देख लीजिए। हमारा क्वेश्चन है एक बटा दो, यानी कि क्या लिखते हैं एक बटा दो, एक बटा छः, एक बटा बारह और एक बटा आपका बीस और डॉट करके यहाँ तक एक बटा छप्पन है, ठीक है। तो हम यहाँ गुणा कर सकते हैं एक गुणा दो, यहाँ पर दो गुणा तीन और यहाँ कर सकते हैं तीन गुणा चार और यहाँ कर सकते हैं चार गुणा पाँच, ऐसे यहाँ पर सात गुणा आठ। ये तो क्या शर्त थी हमारी कि एक बटा दो से स्टार्ट हो तो हमारी जो अंतिम भिन्न होगी वही हमारा क्या होगा आंसर। तो सात बटे आठ हमारा क्या हो गया आंसर। या ऐसा ना करो तो एक बटा ये ले लो एक, अंतिम क्या है एक बटा आठ ले लो, दोनों का अंतर बटे में एक, यानी कितना आ गया सात बटे आठ आपका आंसर आ गया। इस तरीके से हम प्रश्न को कर सकते हैं, इस तरीके से हम प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसी में तीसरा क्वेश्चन क्या है, कई बार एन के पदों में मान आ जाता है, कई बार किसके पदों में आ जाता है, एन के पदों में मान दे दिया जाता है। देख लीजिए एन के पदों में मान दे दिया जाता है कि एन के पदों में किस तरीके से हमको ये करना है। जैसे एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा छः, एक बटा बारह और प्लस एक बटा एन और एन प्लस वन, ये आ जाता है। ठीक है, एन प्लस एन बना जाता है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ से, ये देखिए यहाँ पर इसके गुणनखंड करेंगे एक गुणा दो, यहाँ करेंगे दो गुणा तीन, यहाँ करेंगे तीन गुणा चार, यहाँ करेंगे डॉट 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 है प्लस, यहाँ करेंगे एन गुणा एन प्लस वन, ये लिखेंगे। तो हमें जब एक बटा दो से शुरू होता है तो एन बटे एन प्लस वन, यही हमारा क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा। बस जब हमारी भिन्न एक बटा दो से शुरू होती है तो हमारा आंसर क्या आता है, जो भी अंतिम गुणनखंड होते हैं वही हमारा क्या होता है, आंसर होता है भिन्न के रूप में बनकर। अगर ऐसा नहीं करना चाहते हो तो एक बटे एक लिख दो, एक बटा एक, यानी कि एक के बटे में छोटी वाली भिन्न, यहाँ पर एक के बटे में बड़ी वाली भिन्न, तो एक बटा एन प्लस वन और दोनों में अंतर, इन दोनों का अंतर कितना, एक। तो यहाँ से करेंगे तो क्या आ जाएगा, N plus one, N plus one minus one बटे एन प्लस वन, तो वन से वन कैंसिल, कितना आया आपका एन बटे एन प्लस वन। इस तरीके से आप कर लोगे क्वेश्चन को सॉल्व। तो इतना करने की भी जरूरत नहीं है कि देखो कि एक बटा दो है और बस अंतिम गुणनखंड देखो और वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। ठीक है, अब उन क्वेश्चन की बात करते हैं जो एक बटा दो से शुरू नहीं होते हैं। कई बार ऐसा हो सकता है कि एक बटा दो से शुरू नहीं हो तो कुछ और संख्या शुरू हो सकते हैं। ठीक है, हर तरीके के क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पर कराने वाले हैं हम लोग। ठीक है, अब देखिए हम क्या करते हैं इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक बटा तीस, हमारा क्वेश्चन है एक बटा तीस प्लस फिर हमारा है एक बटा बयालीस और यहाँ पर फिर एक बटा छप्पन और प्लस डॉट डॉट, फिर हमारा है एक बटा एक सौ दस। एक बटा एक सौ दस हमें चाहिए इसका मान, तो हम इसे तोड़ सकते हैं पाँच गुणा छः में, ये तोड़ सकते हैं छः गुणा सात में, ये तोड़ सकते हैं सात गुणा आठ में, और इसे तोड़ सकते हैं दस गुणा ग्यारह में। अब हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर एक बटा दो है नहीं, तो हम लिखेंगे एक बटा पाँच माइनस एक बटा ग्यारह और बटे दोनों में कितने का अंतर है, एक का, दोनों में कितने का अंतर है, एक का। तो अब यहाँ से हमारा कितना आ गया, पाँच तो आ गया, ग्यारह पंजे पचपन, तो यहाँ पे एलसीएम कितना आ गया पचपन। अब ग्यारह में से पाँच गए, कितना बचा छः, तो आपका आंसर आ गया छः बटे पाँच, छः बटे पचपन। तो आंसर कितना आ चुका है, छः बटे पचपन, छः बटे पचपन हमारे यहाँ से आंसर आ चुका है। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं इससे रिलेटेड, एक क्वेश्चन और करते हैं इसी से रिलेटेड, क्योंकि अभी अभी तो हम कर रहे थे एक बटा दो से स्टार्ट वाले, अब जो है ऐसे क्वेश्चन हमने डाले हैं जो एक बटा दो से नहीं है। मान लीजिए एक बटा पंद्रह, यहाँ पर क्या आ जाएगा एक बटा पंद्रह प्लस एक बटा पैंतीस प्लस एक बटा पैंतीस प्लस एक बटा तिरसठ, एक बटा तिरसठ और प्लस डॉट डॉट, ठीक है। और यहाँ पर आपको देगा एक बटा एक सौ तैंतालीस और हमें इसका मान चाहिए तो हम इसके गुणनखंड कर सकते हैं तीन गुणा पाँच, यहाँ पाँच गुणा सात, यहाँ सात गुणा नौ और यहाँ पर ग्यारह गुणा तेरह। क्या करेंगे, एक के बटे में तीन लिखेंगे माइनस एक के बटे में तेरह लिखेंगे और दोनों में कितने का अंतर है वो दो लिख देंगे, ठीक है। दोनों के बीच में कितना अंतर है दो लिख देंगे। अब यहाँ देखिए कि हमारा क्या है, यहाँ एलसीएम आ गया उनतालीस, उनतालीस हमारा एलसीएम आ गया, ठीक है। और यहाँ पे भी कितना लिखेंगे दो। अब तेरह में से अगर तीन गए तो कितना बचा दस, तेरह में से तीन गए तो कितना बचा दस, क्योंकि ये तेरह है इधर पहुंच जाएगा, तीन इधर आएगा तो ऐसे ही घटा लो, तेरह में से तीन गए दस और दो से कितना पाँच, तो आपका आंसर आ गया पाँच बटे उनतालीस। नहीं समझे? इस तरीके से हम क्वेश्चनों को इनको सोल्व कर सकते हैं, बहुत हल्के तरीके से सोल्व कर सकते हैं। चलिए इस टाइप का एक क्वेश्चन और देख लेते हैं कि क्या आपको समझ में आया है या नहीं आया। इसकी आगे की जिम्मेदारी आपकी कि आप इसको अच्छे से कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन करते हैं। एक बटा तीन प्लस एक बटा पंद्रह प्लस एक बटा पैंतीस, पैंतीस, एक बटा तिरसठ, एक बटा तिरसठ। यहाँ देखते हैं, अब देखते हैं कि यहाँ क्या आएगा। तो इसे लिख सकते हैं एक गुणा तीन, यहाँ लिख सकते हैं तीन गुणा पाँच, यहाँ लिख सकते हैं पाँच गुणा सात, यहाँ लिख सकते हैं सात गुणा नौ। तो यहाँ एक बटा एक माइनस एक बटा नौ और दोनों में अंतर कितने का, दो का। तो नौ ही का ना नौ, नौ में से एक गया, आठ बटे नौ और गुणा कितना दो, तो दो से कितना आया चार, तो आपका आंसर आ गया चार बटे नौ। ये आपका आंसर आ गया चार बटे नौ। तो हमने अभी तक दो प्रकार के क्वेश्चन यहाँ से कर लिए हैं कि हमने किस किस तरीके से इन क्वेश्चनों को सोल्व किया है, ठीक है। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन बताने वाला हूँ, कुछ ट्रिक बताने वाला हूँ जो किस प्रकार की ट्रिक है हमारी, कुछ कैलकुलेशन की ट्रिक है, उनको देख लेते हैं। जैसे मैं कुछ कैलकुलेशन आपके सामने रखने वाला हूँ संख्या पद्धति में, वो क्या होती है। जैसे पहला टाइप हमारा ये है कि हमने 22 गुणा अट्ठाईस ये है। दूसरा क्वेश्चन हमारा रहेगा 43 गुणा सैंतालीस। तीसरा क्वेश्चन हमारा रहेगा छप्पन गुणा चौवन। पहले इनको देख लेते हैं। अगर हमें इस तरीके से गुणा आ जाए तो ये गुणा क्या है, देखो इसमें कुछ यूनिक क्या है कि इकाई अंकों का योग कितना है दस, और एक ही वर्ग के हैं, बाईस और अट्ठाईस, बीस और तीस के बीच के हैं, और इकाई अंकों का योग कितना है? दस। यहाँ पर सात, तीन और सात इकाई अंकों का योग कितना है? दस, और एक ही वर्ग के। ये आपको याद रखना है। अगर आपको इस तरीके से कहीं क्वेश्चन आता है कि इकाई अंकों का योग दस है, जो क्षेत्रफल में बहुत ज़्यादा आता है क्वेश्चन, इकाई अंकों का दस है और एक ही वर्ग के हों, तो हम किस तरह करेंगे? छः और चार दस, एक ही वर्ग के हैं और इकाई अंकों का योग दस, तो हम इसको सीधा सीधा सिंपल करेंगे, आठ दूनी सोलह ऐसे लिख देंगे। इस दो में और इस दो में एक अंक बढ़ा गुणा कर दो, दो तिया दो तिया कितना? छः, तो आपका आंसर आ गया छः सौ सोलह। यहाँ करेंगे सात तिया इक्कीस, अब चार यहाँ चार यहाँ, तो चार में एक अंक बढ़ा गुणा कर दो, चार पंजे बीस, तो बीस इक्कीस। यहाँ पर करेंगे छः चौक चौबीस और पाँच छंग तीस, तो आपका आंसर आ गई। तो आप एग्जाम में अपना टाइम इस तरीके से बचा सकते हो। परीक्षा में इन शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से भी अपना, अपना टाइम जो है यहाँ से बचा सकते हो कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन में डबल गुणा करने की जरूरत नहीं पड़ती है, डबल अंक की गुणा करने की जरूरत नहीं पड़ती है। चलिए एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं इसमें, एक दो क्वेश्चन देखते हैं, बड़ी संख्या गुणा करके देखते हैं। जैसे कि सपोज करो बयानवे गुणा अट्ठानवे, ये हमारे पास गुणा आ चुकी है, बयानवे गुणा अट्ठानवे हमारे पास ये गुणा आ चुकी है। कैसे करेंगे? तो देखिए इकाई अंकों का योग कितना है? दस, दो और आठ दस, तो आठ दूनी गुणा कर दो यहाँ, आठ दूनी सोलह, और नौ में एक अंक बढ़ा गुणा करो, नौ ढाई नब्बे, कितना आ गया आपका? आपका आंसर आ गया नौ हजार सोलह। मान लीजिए अठहत्तर गुणा बहत्तर आपका आ जाए तो आठ दूनी सोलह और सात में एक अंक बढ़ा सात अट्ठे छप्पन, तो कितना आ गया? छप्पन सौ सोलह आ गया। इस तरीके के क्वेश्चन को हम सोल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्रिक के माध्यम से। जैसे अगर आपकी गुणा आ जाए तेरह गुणा पंद्रह और हमें ये निकालना है, तो ये अब आपका टाइप जो है वो चेंज है, टाइप गुणनखंड का कितना है, सॉरी गुणा कैलकुलेशन कौन सा है, दूसरा। तो अगर तेरह और पंद्रह गुणा आ जाए तो यहाँ देखिए इसमें एक संख्या लोप है, कितनी है? चौदह, इसका वर्ग कर दो, चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे, एक कम कर दो, कितना आ गया? एक सौ पिचानवे। ये आपका आंसर, ये आपका आ गया आंसर। सपोज करो कि यहाँ पर बाईस और गुणा चौबीस आपको दे दिया और यहाँ आ गया दो अंकों का है, तो इनमें कितने का है? तेईस, गैप कितना है, एक संख्या होगी इसमें तेईस, और तेईस का वर्ग कर दो पाँच सौ उनतीस और माइनस एक कर दो, कितना आ जाएगा आपका? पाँच सौ अट्ठाईस, आपका यहाँ से आंसर आ जाएगा। तो ये भी आपको एग्जाम परीक्षा में एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। ठीक है, एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, देख लेना इसको, यानी क्या करना है, तेरह और पंद्रह है, चौदह बीच में है, तो चौदह का मतलब चौदह बीच में होगी ऐसी संख्या लगातार है, तो चौदह का वर्ग अपने मन में दिमाग में सोचिए कि चौदह का एक सौ छियानवे एक कम कर देखो, एक सौ पचानवे, इसकी गुणा कितनी आएगी, एक सौ पचानवे आएगी। यहाँ पर बाईस और चौबीस की गुणा कितनी करनी है, तो हम क्या करेंगे, इसके बीच में तेईस है, तेईस का वर्ग करेंगे एक सौ पाँच सौ उनतीस और एक कम करोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच सौ अट्ठाईस आ जाएगा।
ठीक है, एक दो सवाल और देखते हैं इसमें किस तरीके से कर सकते हैं। मानिए आपको गुणा करनी है, मान, आपको मान के चलिए कि आपको गुणा करनी है चौंतीस और छत्तीस की। चौंतीस और छत्तीस की आपको गुणा करनी है, आपके पास एग्जाम में गुणा आ गई है और अब आपको ना तो चौंतीस का पहाड़ा याद है ना छत्तीस का, तो आपको पैंतीस इसके बीच में संख्या होगी। क्या इसके बीच में संख्या होगी? वो इसके बीच में संख्या होगी पैंतीस छुपी हुई। इसका वर्ग करो और जिसके लास्ट में पाँच होता, पाँच पंजे पच्चीस और तीन में एक अंक बढ़ा गुणा करो, तीन चौक बारह, तो बारह सौ पच्चीस ही आ गई। माइनस वन करो, हमारा आंसर आ चुका है बारह सौ चौबीस। इसकी गुणा जो है वो कितनी है? बारह सौ चौबीस। बारह सौ चौबीस इसकी गुणा जो है हमारी आ चुकी है। बारह सौ चौबीस इसकी गुणा आ चुकी है। बहुत अच्छे तरीके से आपने करा है इस क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए अब मैं कुछ और कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन देता हूँ आपको, कुछ कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन और करते हैं। तो हमारा जो टाइप होगा कैलकुलेशन में वो क्या आ जाएगा? टाइप थ्री आ जाएगा। क्या आ जाएगा? टाइप टाइप थ्री आ जाएगा। अब टाइप थ्री में क्या है हमारे क्वेश्चन, यदि सपोज करिए कि हमारे पास कुछ क्वेश्चन दिए हैं इस तरीके से कि x बराबर तिरसठ प्लस तिरसठ प्लस तिरसठ प्लस डॉट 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 इनफाइनाइट ऐसा दिया, तो हमें इसे किस तरीके से करना है। तो यहाँ पर है प्लस का, तो तिरसठ के फैक्टर करो, तिरसठ के फैक्टर करो, यानी कि नौ और सत्ते, नौ सत्ते तिरसठ, हमने फैक्टर कर लिए यहाँ पर। तो जब प्लस का साइन हो, जब बीच में प्लस का साइन हो तो बड़ा वाला पद आंसर होगा, कितना होगा? नौ। और जब हो माइनस वाला साइन, जब हो साइन किसका? प्लस का, तो हमारा क्या आएगा? नौ। और जब साइन हो माइनस का तो हमारा आंसर कितना आएगा? सात। ऐसे गुणनखंड अगर आ जाए आपके परीक्षा में करने के लिए तो इस तरीके से हो, तो जब प्लस का साइन हो उनके बीच में लगा हुआ तो ये आ जाएगा बड़ा संख्या नौ, और जब माइनस का साइन हो तो क्या आ जाएगा आपका यहाँ पर सात। समझ गए? चलिए एक क्वेश्चन और कराते हैं आपको, क्या है। चलिए x बराबर, x बराबर आपका ये है पैंतीस, फिर यहाँ पर पैंतीस, यहाँ पर पैंतीस और यहाँ पर भी आपका पैंतीस, डॉट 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 और यहाँ पर इनफाइनाइट। इस क्वेश्चन को सोल्व करना है, किस तरीके से करना है। तो देखिए पैंतीस के गुणनखंड क्या हो सकते हैं, सात गुणा पाँच, साइन किस चीज़ का है, प्लस का। तो जब होता है साइन किसका, प्लस का, जब साइन किसका होता है, प्लस का होता है, तो हम बड़ी वाली संख्या लेते हैं, तो इसका आंसर कितना आ गया है, सात इसका आंसर आ गया। मैं उम्मीद करता हूँ अब तो आपको कोई दिक्कत होगी नहीं, कोई डाउट होने वाला ही नहीं है, ठीक है, अब तो डाउट होने वाला होगा ही नहीं यहाँ से। चलिए एक और देखते हैं, एक और देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और देखते हैं। मान लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन है बीस माइनस बीस माइनस बीस और माइनस बीस और डॉट डॉट यहाँ पर क्या है, इनफाइनाइट। क्या करना है, तो x बराबर है, तो यहाँ करेंगे गुणा, पाँच गुणा चार, ठीक है। तो अब यहाँ पर साइन क्या है, मैंने बताया था जब साइन किसका हो, माइनस का, तो यहाँ पर कौन सी संख्या लेते हैं, चार लेते हैं। तो आपका आंसर कितना आ चुका है, यहाँ से आपका आंसर आ चुका है चार, यहाँ से आपका आंसर आ चुका है चार। इस तरीके से हम क्वेश्चनों को यहाँ पर सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन और क्या हो सकता है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा और क्या हो सकता है उसको देख लेते हैं। वो क्या है, अगर क्वेश्चन इस तरीके से आ जाए कि आपका, यानी नेक्स्ट क्वेश्चन अगर है आपका इस तरीके से आ जाए कि x बराबर करनी दो, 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 दो और यहाँ पर दो, इस तरीके से आपका क्वेश्चन आ जाए, यहाँ से इस तरीके से क्वेश्चन दिया है और अब हमें निकालना है कि क्या आएगा। तो इसमें आधार क्या है, इसमें आधार है आपका दो, ये लिख लेंगे आधार दो। फिर हम ये देखो करनी कितनी है, तो एक दो तीन चार पाँच, तो दो को इतने टाइम लिख लो, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, कितना आया बत्तीस। तो बस इसमें से एक कम करके यानी कि इकतीस बटे बत्तीस, यानी कि दो की पावर इकतीस बटे बत्तीस हमारा क्या हो जाएगा आंसर। दो की पावर हमारा क्या हो जाएगा इकतीस बटे बत्तीस हमारा आंसर हो जाएगा इस तरीके के क्वेश्चन में। तो ये हमारा नेक्स्ट टाइप है जिसमें हमने इस तरीके के कैलकुलेशन की बात की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़-, बढ़ते हैं कि क्या नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। इसमें नेक्स्ट टाइप अगर हम इसी में करें कि यदि x बराबर x बराबर छः करनी, फिर यहाँ पर छः, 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 ये आपका आ गया है, और यहाँ पर चलो इतना ही रहने देते हैं चार बार, ये आपका इतना क्वेश्चन आ चुका है और हमें पूछा है केवल इसी का मान निकालने के लिए, ठीक है, ये निकालना है। तो हमें आधार के लेना है छः। अब एक दो तीन चार, तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, यानी कितना लिख देंगे पंद्रह बटे सोलह हमारे यहाँ से आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके के प्रश्नों को करने के लिए हम इन ट्रिकों का सहारा ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब कई बार ऐसा होता है कि एक, एक क्वेश्चन आता है, एक या दो क्वेश्चन मैं यहाँ बोर्ड पर लिख देता हूँ कि किस तरीके से होगा। एक क्वेश्चन लिख देता हूँ, कई बार आता है जैसे कि उन्नीस सौ अट्ठानवे का स्क्वायर माइनस उन्नीस सौ सत्तानवे का स्क्वायर प्लस उन्नीस सौ छियानवे का स्क्वायर माइनस उन्नीस सौ पचानवे का स्क्वायर प्लस उन्नीस सौ चौरानवे का स्क्वायर और माइनस उन्नीस सौ तिरानवे का स्क्वायर बराबर पूछा होता क्या? तो अगर हम इसका बेसिक करते हैं तो ये फॉर्मूला बन जाता है ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर, फिर प्लस क्या बन जाएगा ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर, फिर प्लस यहाँ पर ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर, ये वाला बन जाता है। तो इतना स्क्वायर स्क्वायर करने की ज़रूरत नहीं होती। जब भी आपको ये लगातार संख्या दी गई है और स्क्वायर में दी गई है तो सारी संख्या को डायरेक्ट जोड़ लो, यानी डायरेक्ट क्या कर लो, सभी को सभी को जोड़ने पर आपको क्या मिल जाएगा, आंसर मिल जाएगा। जैसे तीन और चार सात, सात पाँच बारह, बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह सात आपका पच्चीस, पच्चीस और सात, पच्चीस और आठ आपका तैंतीस। तो कैरी कितने, तीन। अब हर जगह नौ नौ है तो एक दो तीन चार पाँच छः, नौ छंग चौवन और तीन सत्तावन, हासिल कितना लगा पाँच। फिर नौ है, नौ नौ छंग चौवन और पाँच आपका उनसठ, कितना पाँच। अब एक एक है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः और पाँच ग्यारह, आपका आंसर आ गया ग्यारह हजार नौ सौ तिहत्तर। आपका आंसर आ चुका है ग्यारह हजार नौ सौ तिहत्तर। तो आपका इस तरीके से जो है हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और हमारा आंसर कितना है ग्यारह हज़ार नौ सौ तिहत्तर, यहाँ से आपका आंसर बन जाएगा। तो दोस्तों इसी तरीके की ट्रिक अगर आपको चाहिए और इसी तरीके से आपको कैलकुलेशन इजी करनी है तो देखते रहें हमारा channel M S competition point nine four five six और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इसे शेयर करें। और जहाँ तक भी है आप हमें जिस जिस टॉपिक पर वीडियो बनानी है आप बता सकते हो, ठीक है। आप लोगों का सहयोग और प्यार हमको चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर आप लोग हमें सपोर्ट करेंगे तभी हम कुछ अच्छा डाटा आपको दे पाएंगे, ठीक है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।